इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan infotech चैनल।
दोस्तों ट्रिपल सी और कंप्यूटर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की सीरीज का यह चौदहवां वीडियो है और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 25 क्वेश्चन और उनके आंसर, जो कि किसी भी कंप्यूटर के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अति आवश्यक हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? G E G O, G U G O, G I जी ओ, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इस वीडियो में आपको 25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। हर क्वेश्चन के बाद से दो या चार उसके ऑप्शन रखे जाएंगे, जिसका आंसर बताने के लिए आपको दो से चार सेकंड का समय दिया जाएगा। जिसका आंसर आपको पता होगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, और जिसका आंसर नहीं पता होगा इंतजार करिएगा, उस प्रश्न का आंसर आपको चार सेकंड बाद बताया जाएगा। इसकी तैयारी करने के लिए आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने मोबाइल में रख सकते हैं, या चाहे तो कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आपको इस प्रश्न का आंसर इन चारों ऑप्शन से बताना है। तो फटाफट बताएं दोस्तों कि कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number three, G I जी ओ। जी आई जी ओ का पूरा नाम होता है गार्बेज इनपुट गार्बेज आउट, मतलब जैसा आप डेटा इनपुट करेंगे वैसा ही डेटा आपको आउटपुट मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? गूगल, याहू, हॉटबॉट, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि इसमें से कोई सा एक ऑप्शन जो कि सर्च इंजन नहीं है। तो फटाफट इस प्रश्न का आंसर दीजिए। इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, माइक्रोसेकेंड को किस प्रकार से व्यक्त करते हैं? M S, U S, N S, P S. इन चारों में से दोस्तों आपको बताना है कि कंप्यूटर में माइक्रोसेकेंड को किस प्रकार से व्यक्त करते हैं। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, यूएस। अगला क्वेश्चन है, एमआईसीआर का उपयोग निम्न में से किस कार्य को करने में होता है? बार कोड को रीड करने में, कंप्यूटर गेम्स खेलने में, एमसीक्यू पेपर के करेक्शन में, चेक अथवा क्रेडिट कार्ड को रीड करने में। तो फटाफट बताएं दोस्तों कि इन चारों ऑप्शन में से एमआईसीआर का उपयोग किसके लिए किया जाता है।
इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, चेक अथवा क्रेडिट कार्ड को रीड करने में। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में निम्न में से किस प्रकार का इनपुट दिया जा सकता है? न्यूमेरिक, अल्फाबेटिक, अल्फान्यूमेरिक, ये सभी। इसमें से आपको बताना है दोस्तों कि कंप्यूटर में किस प्रकार का डेटा इनपुट दिया जा सकता है, न्यूमेरिक, अल्फाबेटिक या अल्फान्यूमेरिक या ये सभी। तो फटाफट इस प्रश्न का आंसर बताएं दोस्तों। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बाइनरी ऑपरेटर नहीं है? एंड, और, नॉट, इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर को दिए गए निर्देशों का एक सेट है? सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, सूचना, इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, सॉफ्टवेयर। अगला क्वेश्चन है, वन के बी समतुल्य है 1024 बाइट्स, 1024 बिट्स, 1000 बाइट्स, 1000 बिट्स। तो इस प्रश्न का फटाफट आंसर बताइए दोस्तों कि एक के बी बराबर कितना होता है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, 1024 बाइट्स। अगला क्वेश्चन है, एम आई पी एस का पूर्ण नाम है maximum instructions per second, million instructions per second, minimum instruction per second, micro instructions per second. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number two, million instructions per second, M I P S का पूरा नाम होता है। अगला क्वेश्चन है, ईमेल भेजते समय प्रयुक्त किए जाने वाले वर्ड बीसीसी का अर्थ है blind carbon copy, back carbon copy, bring carbon copy, blank carbon copy. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अगला क्वेश्चन है, वन टीबी समतुल्य है 1024 के बी, 1024 एम बी, 1024 जी बी, 1024 बाइट्स। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको बताना है कि वन टीबी बराबर होता है किसके, और चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर रखे गए हैं, इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है तो उस सही ऑप्शन को आप कमेंट सेक्शन में बताइए।
इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री, एक हज़ार चौबीस जीबी। एक हज़ार चौबीस जीबी बराबर वन टीबी होता है। अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है मल्टी यूजर, महंगा, कमजोर सुरक्षा सिस्टम, सिंगल यूजर। इन चारों में से दोस्तों आपको बताना है कि लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, फटाफट इस प्रश्न का आंसर बताएं दोस्तों। इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, मल्टी यूजर। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेटिंग सिस्टम का अन्य नाम है language manager, printing manager, computer manager, resource manager. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number four, resource manager. Operating system का दूसरा नाम रिसोर्स मैनेजर होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रोम के प्रकार हैं? P ROM, EP ROM, double EP ROM, ये सभी। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। P ROM, EP ROM, double EP ROM, ये तीनों ही रोम के प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन है, नोकिया कंपनी के अधिकांश हैंडसेटों में निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम उपयोग किया जाता है? एंड्रॉयड, विंडोज, सिम्बियन, ब्लैकबेरी। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number three, Symbian. Nokia company के अधिकांश फोन में सिम्बियन ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होता है। अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर को कहते हैं चैनल, हब, नोड, मॉडेम। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, हब। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज डिवाइस नहीं है? Pen drive, ROM, CD ROM, memory card. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number two, ROM. ROM एक ऐसा डिवाइस है जो कि स्टोरेज डिवाइस नहीं है। अगला क्वेश्चन है, ग्राफिकल डेटा को निम्न में से किसमें अच्छे से संचारित किया जा सकता है? Optical fibre, coaxial cable, ethernet cable, इनमें से कोई नहीं।
इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number two, coaxial cable. Coaxial cable में ग्राफिक डेटा को बहुत ही अच्छे से संचारित किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कमांड एक्सेल के फॉर्मेटिंग टूलबार में उपलब्ध है? Currency style, percent style, fill colour, drawing. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, ड्राइंग। अगला क्वेश्चन है, वर्ड डॉक्यूमेंट में कागज का आकार, मार्जिन्स, पेपर का स्रोत इत्यादि निम्न में से किस ऑप्शन के द्वारा सेट करता है? Print preview, page setup, page layout, page preview. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number two, page setup. अगला क्वेश्चन है, किसी विंडो में प्रोग्राम अथवा डॉक्यूमेंट का नाम कहाँ पर पड़ा हुआ होता है? मेन्यू बार में, टेक्स्ट एरिया में, स्टेटस बार में या टाइटल बार में? तो इस प्रश्न का सही आंसर बताएँ दोस्तों फटाफट। और ये बहुत ही आसान भी क्वेश्चन है। हर प्रोग्राम के अंतर्गत यह बताया जाता है कि उस प्रोग्राम या उसके फाइल का नाम कहाँ पर लिखा रहता है। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number four, title bar. अगला क्वेश्चन है, टेक्स्ट को राइट अलाइन करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग करते हैं? Control plus R, control plus B, control plus A, control plus E. इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, कंट्रोल प्लस आर. टेक्स्ट को राइट अलाइन करने के लिए control plus R shortcut key का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, लाइनक्स में किसी डायरेक्टरी को हटाने के लिए निम्न में से कौन सी कमांड का उपयोग किया जाता है? My D I R, R M D I R, cat, clear. इस प्रश्न का सही आंसर बताएँ दोस्तों कि लाइनक्स में किसी डायरेक्टरी को हटाने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों option number two, R M D I R. Linux में किसी भी डायरेक्टरी को हटाने के लिए आर एम डी I R का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सिस्टम का बेसिक मुख्य भाग है input unit, CPU, output unit, ये सभी।
इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी। कंप्यूटर सिस्टम का बेसिक मुख्य भाग ये सभी होते हैं, जैसे इनपुट, सीपीयू, आउटपुट। अगला और आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम का विकास भारत की सरकारी एजेंसी ने किया था? एंड्रॉयड, बोस, सेम्बियन, इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, बोस। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में आपने देखा कंप्यूटर से रिलेटेड 25 क्वेश्चन और उनके आंसर। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम रोज ऐसे ही नॉलेजेबल एंड टिप्स ट्रिक की वीडियो इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूं। तो मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो में new tips new knowledgeable video के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।